दिल्ली में होने वाले G20 समिट के दिन करीब आ रहे हैं इसलिए आज यानि की 2 सतंबर को पुलिस G20 सिखर संबेलन के लिए फुल रस्री हसल करेगी और राश्टर राजधानी के विबिन हिस्सों से नई दिल्ली जिल्लों की और काफिलों को ले जाएगी इसके चलते आज शनिवार यानि की 2 सतंबर को यातायात प्रभावित होने के संभावनाए हैं दिल्ली पुलिस ने यातरियों को शनिवार और रविवार को मेट्रो से वाक अस्तमाल करने का सला दिये बता दे कि दिल्ली ट्राफिक पुलिस लगातार ट्विटर के जर ये G20 के जारी की है उसमें कहा है कि शनिवार को रिहरसल का समय सुबह साड़े आठ बजे से दोपहर बारा बजे तक शाम साड़े चार बजे से शाम छे बजे तक और शाम साथ बजे से ग्यार बजे तक होगा क्यारकेट रिहरसल के दौरान यातरियों को इन सड़कों पर सामाने से जादा ट्राफिक मिल सकता है। इसलिए अगर आप इन रास्तों पर आज जाने का प्लान कर रहे हैं तो घर से जादा समय लेकर निकले। यात्री इन रास्तों का भी कर सकते हैं इस्तमाल। यात्रियों को नई दिल्ली रेलवे स्टेशन और पुरानी दिल्ली रेलवे स्टेशन की यात्रा के लिए अपने नीजी वाहनों, ओटो, रिक्षा, टैक्सियों का उप्योग करने की अनुमती होगी लेकिन इसके लिए जरूरी हो कि वो घर से जादा समय लेकर चलें इसके साथ ही दिल्ली पुलिस ने मेट्रो से यात्रा करने की सला दी है अगर एयरपोर्ट जाना है तो नीजी वाहनों, ओटो, रिक्षा और टैक्सियों के उप्योग की अनुमती है लेकिन इसके लिए भी आप समय जादा लेकर चलें और मेट्रो से यात्रा को प्राथ मिकता दें रिहलसल के चलते सिटी बस सेवाए बड़े पैमाने पर प्रभावित नहीं होंगी हाला कि नई दिल्ली इलाके में कुछ बसों को अलग-अलग सडकों पर डाइवर्ट किया जा सकता है साथी जी ट्विंटी सम्मेलन के दौरान आठ से नौ सितंबर तक दिल्ली में कुछ बाजारों की बंदी का निरनलिया गया था जिसे लेकर Confederation of All India Trades यानि की CAIT ने दिल्ली सरकार से दोबारा विचार करने का अग्रह किया है CAIT ने इस बारे में केंद्रिवानेज मंत्री पियोष गोयल और विदेश मंत्री S.J. शंकर को भी पत्र लिखा है इस पत्र में उन्होंने सुझाव दिया है कि G20 आयोजन के दोरान प्रगती मैदान में व्यापारिक प्रदर्शनी लगाई जा सकती है समिट के दोरान दिल्ली में सक्त सुरक्षता इंतजाम के प्रोटोकॉल से सहमती जताते हुए C.A.I.T. ने दिल्ली सरकार से आग्रह किया कि दिल्ली में कुछ हिस्सों में बाजारों और अन्य अवयवसाई गतिपिद्यों को बंद करने के फैसले पर तुबारा विचार किया जाए C.A.I.T. ने अपील की है कि कहीं इस निरने से पूरे विश्व में कोई नाकरात्मक संदेश ना जाए इस बिंदू पर भी विचार किया जाना चाहिए C.A.I.T. ने केंद्रे वानेज मंतरी प्यूष गोयल और विदेश मंतरी एस जैशंकर को जो पत्र लिखा उसमें यही सुझाव दिया है जिससे देश में कई राजियों के विशिष्ट प्रमुख उत्पादनों को प्रदर्शनी किया जा सके इससे विदेश से आने वाले लोगों को पिछले नोव वर्षों में प्रधान मंतरी नरेंद्र मोदी के दूर दर्शी आत्म निर्भर भारत तथा Made in India के तहत व्यापार एवं अर्थ विवस्था में हुई प्रगति किसे रूबरू कराया जा सके इससे मेहमानों को विभिन प्रकार के भारतिय उत्पादों के बारे में भी बताया जा सकेगा